हेलो फ्रेंड्स, देखिए मोस्टली ट्रेडर की यही विश रहती है, यही इच्छा रहती है कि स्कैनर मिल जाए सो that कि टाइम वेस्ट ना हो कि हजारों स्टॉक्स देखने का, हजारों चार्ट देखने का, और साथ में जिससे एक्यूरेसी भी इंक्रीज हो जाए मोर देन 90%। तो इसलिए आज की वीडियो में मैं आपके साथ swing trading strategy का स्कैनर शेयर करूंगा। जैसे कि आप सबको पता है कि ये देखिए मेरी प्लेलिस्ट में जाओगे, मैंने आपके साथ पहले एक वीडियो शेयर किया था swing trading simple and powerful swing trading strategy setup, जो 200 EMA क्रॉस वाली है। तो ये वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो ये पार्ट वन वीडियो था। इसमें सिर्फ हमने swing trading strategy और सेटअप डिस्कस किया था, स्कैनर शेयर नहीं किया था। तो इसलिए काफ़ी कमेंट मुझे देखने को मिले कि सर स्कैनर भी शेयर कीजिए। तो इसलिए मैं आज की वीडियो में आपके साथ स्कैनर शेयर कर रहा हूँ सो that कि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आपकी एक्यूरेसी भी इंक्रीज हो जाए। तो ये वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो ये वीडियो आप जरूर देखिए, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा और कमेंट बॉक्स में आपको साथ में हमारे फ्री Telegram Channel का लिंक भी मिल जाएगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइज आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो से आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करते हो, और अगर आज की वीडियो का भी मैं टारगेट रखूंगा कि अगर इसमें 1000 लाइक्स जितनी जल्दी कर दोगे तो फिर मैं नेक्स्ट आपके साथ वीडियो स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा। तो इसमें सिंपल क्या था, मैं आपको ब्रीफ में दिखा, एक बार शॉर्ट में आपको बता देता हूँ, भले ही आपने वो फर्स्ट वाली वीडियो नहीं देखी है। तो इसमें क्या था कि swing trading strategy इसमें 200 EMA और 200 SMA इन दोनों को, इन दोनों के ऊपर जब प्राइस वीकली चार्ट पर, ये जैसे वीकली चार्ट मैंने सेलेक्ट कर रखा है यहाँ पर, तो वीकली चार्ट पर जब इन दोनों के प्राइस, इन दोनों इंडिकेटर के ऊपर प्राइस निकल जाता था, क्रॉस करता था, तब आपको डिलीवरी बेस के लिए स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टॉक बाय करना है। तो वो आप होल्डिंग आपकी वन मंथ से लेकर थ्री मंथ्स तक होल्डिंग हो सकती है। अगर आपको टारगेट कई बार जल्दी मिल जाते हैं तो फिर आप उसी के अकॉर्डिंग अपना एग्जिट कर सकते हो। तो इसको आप क्या है, जो आ, ये जो स्ट्रेटजी है इसको आप इंडेक्स में और एनी स्टॉक्स कहीं भी यूज कर सकते हो और इसकी एक्यूरेसी मोर देन 90% रहती है। तो मैं आपको देखिए एग्जांपल के साथ दिखा देता हूँ कि इसका यूज कैसे होता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर इंडेक्स में बात करूं तो जैसे मैंने निफ्टी मेटल का ये इंडेक्स ले लिया यहाँ पर, तो यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी समय से ये जैसे 2018 से प्राइस ये डाउन ट्रेंड में चल रहा था, और अगर आपको प्राइस एक्शन की नॉलेज है तो ये देखिए प्राइस डाउन ट्रेंड में था, लोअर लो बनते जा रहे थे।
बट यहाँ पे आप देखिए कि ट्वेंटी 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 के बाद जैसे इन दोनों की मूविंग एवरेज, ये देखिए थोड़ा सा यहाँ पे ये पास पास आ गई थी मूविंग एवरेज, और इन दोनों मूविंग एवरेज के ऊपर जैसे प्राइस निकला तो फास्ट मूवमेंट मेटल के इंडेक्स में देखने को मिला। तो जैसे आपको मेटल का अगर ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है तो आप फिर उसी के अकॉर्डिंग उस सेक्टर के जैसे टाटा स्टील, जैसे स्टील, हिंदाल्को, तो इस ब्रेकआउट को देखकर आप स्टॉक को बाय कर सकते थे। और देखिए ये प्रॉपर प्राइस एक्शन भी इसमें वहीं पे देखिए काम करता है। जैसे ये जब प्राइस नीचे से बाउंस ले रहा ऊपर तक जा रहा तो रेजिस्टेंस इसमें वही, ये दोनों मूविंग एवरेज के पास जाकर ही बार बार ये रेजिस्टेंस ले रहा था, बट फाइनली जब ब्रेकआउट हुआ तब बड़ा मूव आया। ऐसे ही ये जरूरी नहीं है, ये स्टॉक्स में भी आपको एग्जांपल देखता हूँ, स्मॉल प्राइस के स्टॉक्स में भी देख सकते हो। जैसे ये साउथ इंडियन बैंक है तो इसमें भी आप देखिए कि प्राइस ये रेजिस्टेंस ले रहा था टू हंड्रेड ई एम ए के आसपास। वीकली चार्ट पे बात करूं, जैसे ही वीकली चार्ट ये क्रॉस हुआ और ये थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो के ऊपर निकला, प्राइस थर्टीन पॉइंट फाइव से ट्वेंटी टू हो गया, तो ऑलमोस्ट तो यहाँ से ये देखिए चलना स्टार्ट हुआ था, तो ये टेन वाला प्राइस ट्वेंटी टू हो गया, तो आपको कम समय में ही देखिए हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिल चुका। तो मैं तो यहाँ पे बात करता हूँ कि फोर्टी परसेंट रिटर्न, सॉरी, तो अगर आपने थर्टी पॉइंट फाइव जीरो पे भी बाई किया तभी आपको फोर्टी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न मिल गया। तो अगर आप देखिए फोर्टी परसेंट रिटर्न मिल गया तो आप शॉर्ट टर्म के लिए एग्जिट करो, दूसरे स्टॉक्स में एंटर करो। तो ये सिर्फ आपको एक शॉर्ट में फिर से आपको बता दिया, तो अदरवाइज आप जो फर्स्ट पार्ट वीडियो है उसको आप देखोगे डिटेल में तो आपको और भी अच्छे से क्लैरिफिकेशन मिलेगी। तो इसमें स्कैनर जो हम यूज करेंगे इसमें क्या रूल्स है, तो वो रूल्स के साथ और मैं आपको साथ साथ लेके चलूंगा। ये जो स्कैनर है chart charting dot com create scanner, तो इसमें देखिए अगर आप देखोगे तो इसमें आपको हजारों ये स्कैनर होते हैं यहाँ पर इस, इस वेबसाइट पर, सॉरी, बट इसमें आप खुद से भी क्रिएट स्कैन कर सकते हो। तो क्रिएट स्कैन पे जाओगे तो इसमें सिंपली देखिए रूल्स क्या है। रूल्स में आपको यहाँ पे देखिए रूल्स इसमें सिंपली वही है कि वीकली चार्ट पर प्राइस लेटेस्ट क्रॉस अबव होना चाहिए टू हंड्रेड ई एम ए और टू हंड्रेड एस एम ए के ऊपर, और जो मार्केट कैप ग्रेटर देन आप किसी स्टॉक्स में देखोगे तो वो तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, फाइव हंड्रेड जैसे हम लेके चल रहे हैं, और प्राइस ग्रेटर देन जिसका मतलब प्राइस फाइव रुपीज़ से ऊपर हो। तो मैं काम करता हूँ तो ये साथ साथ रूल आपके साथ स्कैनर के साथ ही शेयर करता हूँ सो that आपको ईजी समझ आ जाए। और गाइस जो हम ये नाइन्टी परसेंट एक्यूरेसी की बात कर रहे हैं, ये आपकी तब जा थोड़ी बेटर रहती है जब आपको प्राइस एक्शन की भी नॉलेज होती है, सिंपल प्राइस एक्शन की भी नॉलेज हो। फॉर एग्जांपल जैसे चार्ट की अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है, सपोर्ट रेजिस्टेंस कौन से हैं, और अगर साथ में सप्लाई डिमांड का भी नॉलेज हो जाए तो फिर तो और भी क्या कहने, आपकी एक्यूरेसी बहुत इंक्रीज हो जाती है।
तो ये जो हम स्कैनर यूज़ करेंगे तो इसके साथ साथ अगर आपकी प्राइस एक्शन भी नॉलेज है तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है। तो अब हम बात करते हैं स्कैनर कैसे यूज़ करना है ये। तो जैसे हम यहाँ पे आते हैं, देखिए क्रिएट स्कैनर हमने कर लिया। क्रिएट स्कैनर के बाद ये ऑटोमेटिक आ जाता है stock passes all of of the filter in the cash. तो या तो ये कैश सेगमेंट का मतलब है कि कैश के सारे स्टॉक्स आ जाएंगे। और जैसे अगर आप मान लीजिए यहाँ पे फ्यूचर का भी होता है तो आप फ्यूचर के स्टॉक को भी सिर्फ जो फ्यूचर में ही स्टॉक्स है, क्योंकि काफ़ी ट्रेडर सिर्फ एफ एन ओ में ही एफ एन ओ वाले स्टॉक्स को में ट्रेड करते हैं, तो सिर्फ आप फ्यूचर सेलेक्ट कीजिए। बट आज हम यहाँ पे कैश लेके चल रहे हैं सो that कि सारे स्टॉक्स आ जाए। बट आप कैश करते हो तो सारे स्टॉक्स आ जाएंगे, एफ एन ओ वाले भी और कैश वाले भी। तो इसमें जैसे फर्स्ट हमारा रूल, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, तो रूल था कि वीकली चार्ट पर लेटेस्ट क्रॉस वो टू हंड्रेड ई एम ए और टू हंड्रेड एस एम ए, तो यही हम फिल्टर यहाँ पे यूज़ करेंगे, ये हम कंडीशन यहाँ पे लगाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लेट क्लोज पे जाना है और यहाँ पे हम जाना है क्रॉस अबोव। यहाँ पे ग्रेटर देन ये सब है, लेकिन यहाँ हम करना है क्रॉस अबोव। अगर मान लीजिए आपको ये स्कैनर समझ में नहीं आए तो आप वीडियो को टू थ्री टाइम्स देखिए, थोड़ा पॉज कर करके वीडियो को देखिए, तब आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे कर लिया और हम जब हम जाएंगे क्लोज, तो यहाँ पे हम लेटेस्ट क्लोज नहीं करेंगे। लेटेस्ट का मतलब है कि डेली चार्ट पर, तो हम इसको वीकली चार्ट पे करेंगे कि वीकली क्लोज। तो वीकली क्लोज और यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे लगाएंगे ईएमए, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो वीकली ईएमए और यहाँ पे हम करेंगे 200। तो इसका मतलब आप यहाँ पे देख सकते हो, इसका मतलब क्या है कि लेटेस्ट क्लोज क्रॉस्ड अबोव, कि जो वीकली चार्ट पर 200 ईएमए के ऊपर जो क्रॉस हुए हैं वो स्टॉक निकल कर आ जाए। तो जैसे हम रन स्कैन करोगे तो यहाँ पे रन आप स्कैन कर रहे हो तो देखिए कितने ही स्टॉक्स निकल कर आ गए, 22 स्टॉक्स निकल कर आ गए। बट हमने 22 स्टॉक्स में काम नहीं करना है। बट अगर आप इतना ज़्यादा कर सकते हो तो जैसे इसमें भी आपको देखिए कुछ स्टॉक्स निकल कर आएंगे, बट अभी हम और फिल्टर लगाते हैं। तो जो दूसरा हम फिल्टर लगाएंगे कि जैसे कि मार्केट कैप का, market cap greater than 500 crore हो। तो यहाँ पे हम देखिए कि हम आ, एक मिनट, ये आ गया यहाँ पे देखिए सर्च किया हमने, मार्केट कैप आ गया, मार्केट कैप ये ग्रेटर देन यहाँ पे आ गया और नंबर, तो यहाँ पे नंबर कितना हम कि 500 की मार्केट कैप जिसका ग्रेटर देन 500 से। तो अब यहाँ पे आप देखोगे कि 22 से 11 ही रह गए स्टॉक, जो पहले 22 थे वो अब 11 रह गए, क्योंकि हमने मार्केट कैप वाली भी कंडीशन लगा दी। क्योंकि अगर हम यहाँ पे 50 करोड़ मार्केट कैप रखेंगे तो वो काफ़ी स्टॉक निकल करेंगे, तो मार्केट कैप लगाकर सिर्फ 11 स्टॉक्स रह गए। और आज गाइस देखिए सेवन्थ ऑफ मार्च है, आप इस मैं सिर्फ देखिए वीक के बीच में यूज़ कर रहा हूँ, अभी सिर्फ मंडे का एक ट्रेडिंग सेशन हुआ है उसके बीच में यूज़ कर रहा हूँ। वीकेंड पे आप यूज़, वीकेंड पे भी यूज़ कर सकते हो और वीक के बीच में भी कर सकते हो। तो जब वीक के एंड में आप यूज़ करते हो तो स्टॉक्स और भी काफ़ी कम हो जाते हैं। बट इसका जैसे ये वीकली का मतलब, ये जो स्टॉक्स है मैं आपको थोड़ा क्लैरिफाई कर देता हूँ। वीकली क्लोज का मतलब ये है कि जैसे जो स्टॉक, जैसे ये इंडिया ग्लाइकोल है तो ये अभी वीकली चार्ट चल रहा है, तो मतलब पिछले वाले वीक के कंपेयर में, जैसे हम बात करते हैं यहाँ पे, जैसे ये स्टॉक इंडिया, इसका मतलब ये लेके चल रहा है कि अभी वीक के बीच में क्यों शो कर रहा है हमें, क्योंकि ये जो पिछला वीक था उस वीक को इसने क्रॉस कर दिया कि उस वीक के ऊपर इसने क्रॉस किया है और ये ये टू हंड्रेड ई एम ए को के ऊपर भी लेटेस्ट क्रॉस किया है। तो इसका सिंपल सा ये है, तभी ये हमारे इस स्कैनर में आ गया, क्योंकि इसने वीक के बीच में ही पिछले वीक के हाई को क्रॉस कर दिया। तो ये हमने दो कंडीशन रख दी। अब तीसरी जो हम कंडीशन रखेंगे, तीसरी कंडीशन हम रखते हैं कि स्टॉक का प्राइस कितने से ऊपर होना चाहिए। तो वो आप रख भी सकते हो, नहीं भी रख सकते हो, कोई कंपलसरी नहीं है। तो इसमें हम लेटेस्ट क्लोज तो ग्रेटर देन लेके चलेंगे कि नंबर हम नंबर फाइव या ट्वेंटी ऑटोमेटिक आ रहा है, चलो नंबर हम फाइव कि ऐसे स्टॉक जो नंबर जिसका प्राइस फाइव से ऊपर हो। तो पहले भी कोई ऐसा प्राइस नहीं था, जैसे ये ट्वेंटी सिक्स वाला है, सिक्सटी एट है, तो अगर आप ये फिफ्टी कर लोगे यहाँ पर तो ये देखिए प्राइस थोड़ा और कम हो जाएंगे फिर।
तो जो स्टॉक 50 से बिलो थे देखिए अभी वो स्टॉक निकल गया। ऐसे ही कंडीशन के साथ वहां पे आपको स्टॉक शो करेंगे। और अभी इसमें हमने ये ईएमए तो कर लिया, इस पे एसएमए लगाना, हम एसएमए भी लगाएंगे। तो लेटेस्ट क्लोज क्रॉस अबव और इसमें हम लगाएंगे एसएमए। एसएमए ये लेटेस्ट पे जाएंगे वापस, इसको वीकली करेंगे और एसएमए 200 करेंगे। तो ये हमने कर लिया। तो ये अभी देख, अभी तक तो 10 थे, बट मैं सिर्फ जैसे रन स्कैन करूंगा तो ये स्टॉक कम हो जाएंगे, क्योंकि इसमें एक कंडीशन ये हो रही है कि जो वीकली पर ईएमए और एसएमए, यहाँ पे ये देखिए कि वीकली पर ईएमए और एसएमए दोनों को लेटेस्ट क्रॉस किया हो, क्योंकि जैसे ये देखिए अभी तक जैसे जीएम ब्रीवरीज है ये देखिए, तो इसको भी अगर मैं लेके चलूंगा, इस चार्ट को भी अगर आप देख रहे हो तो ये अभी तक उसमें दिखा रहा है, क्योंकि ये देखिए लेटेस्ट जो ईएमए को सिर्फ इसने क्रॉस किया है। और इस चार्ट को भी अगर आप देखते हो तो ये भी आपके सामने परफेक्ट एग्जांपल है। ये देखिए जैसे ये ईएमए के ऊपर सस्टेन हुआ यहाँ पर, और प्राइस एक्शन बार बार क्या कर रहा था यहाँ पर, ये ईएमए के ऊपर तो जा रहा था बट क्लोज नहीं दे पा रहा था, तो ये इसने रेजिस्टेंस क्रिएट कर लिया और इस रेजिस्टेंस के ऊपर जैसे निकला तो ये देखिए जब ये 21 में ये 500 वाला स्टॉक करीब करीब 920 तक चला गया था और प्राइस वापस फिर घूमकर यहीं आ गया। एक मैं लाइन यहाँ पे देखिए रूल्स में आपको बताना भूल गया कि ये जो 200 ईएमए एसएमए का मतलब क्या है कि वीकली चार्ट पर, इसका मतलब ये है कि प्राइस आपको होलसेल के प्राइस पर मिल रहा है, डिस्काउंट प्राइस पर मिल रहा है, कि आप बिल्कुल लाइफ टाइम हाई के पास ब्रेकआउट नहीं कर रहे। मैंने पार्ट वन में भी समझाया था कि आपको प्राइस ह्यूज बिग डिस्काउंट पे मिल रहा हो सकता है कि वो 50% करेक्ट हो चुका हो या 60% करेक्ट हो चुका हो, तो आपको काफ़ी डिस्काउंट के प्राइस पर अच्छे अच्छे स्टॉक मिलते हैं। तो अब आ जाते हैं वापस, तो यहाँ हमने आप दोबारा से देख ली, ये चार कंडीशन हमने लगा दी। अब ये फोर्थ कंडीशन लगाने के बाद हमने रन स्कैन करोगे, अब आप देखिए रन स्कैन किया और यहाँ पर सिर्फ एक ही स्टॉक रह गया, एमजीएल महानगर गैस लिमिटेड। अब आप इस इसका चार्ट देखिए, <clears throat> सॉरी गाइस थोड़ा गला खराब है, तो ये देखिए अब परफेक्टली देखिए सिर्फ, और ये तो वीकली चार्ट है, ये सिर्फ एक दिन की कैंडल है मंडे वाली। तो वीक के बीच में भी आपका ये फायदा है कि आपको पता चल गया है कि ये देखिए यहाँ पे आप लाइन लगाइए, ये यहाँ पे आप लाइन लगाइए, ये सेम जैसे हमने एक जीएम स्टॉक में देखा था तो सेम वैसे ही देखिए ये रेजिस्टेंस ले रहा था प्राइस करीब करीब नौ सौ पैंतीस चालीस के ऊपर। तो जैसे इसके ऊपर सस्टेन हुआ, वॉल्यूम भी यहाँ पे, इसमें देखिए आप वॉल्यूम भी अपने अकॉर्डिंग प्राइस एक्शन में ऐड कर सकते हो। वैसे तो यहाँ पे मैं वॉल्यूम का स्कैनर भी लगा सकता हूँ। तो इसमें आप देखिए कि इसमें वीकली चार्ट देखिए, पहले डेली का चार्ट आपके साथ बाद में शेयर करूंगा। तो वीकली चार्ट में प्राइस एक्शन कैसे आपको दिखाई दे रहा है, ये प्राइस यहाँ से देखिए डबल बॉटम बना, ये देखिए यहाँ पे, ये आप यहाँ पे देख रहे हो डबल बॉटम बना, और इसके बाद देखिए प्राइस ऊपर, फिर रिट्रेस हुआ नीचे, ये नी, ऊपर नीचे यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि प्राइस एक्शन में क्या था कि ये रेजिस्टेंस बन गया और ये यहाँ पे ट्रेंड लाइन भी बन गई है। देखिए यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन बन गई, मैं आपको थोड़ी ट्रेंड लाइन भी सही से दिखा देता हूँ। तो इसका मतलब देखिए कई बार आपको समझाया हुआ है कि ये देखिए प्राइस क्या हो रहा था, प्राइस रेजिस्टेंस तो जरूर फेस कर रहा था बट पिछले वाले लो को ब्रेक नहीं कर रहा। तो इसका मतलब ये था कि ब्रेकआउट बड़ी जल्दी आने वाला है। तो ये ब्रेकआउट मोस्टली सस्टेन जरूर हो जाते हैं। कंपनी भी अच्छी है, फंडामेंटल अच्छी है। तो ये देखिए ये एंट्री वाला स्टॉक है और इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि रेजिस्टेंस एटलीस्ट ये 1200 के टारगेट है। तो ये 1200 के टारगेट है और एंट्री जितना आप इसको 930-40 पर भी ले सकते हो। और इसको अगर आप साथ में आप देखना है कि डेली के चार्ट पर, तो मैं यहाँ पे देखिए डेली के चार्ट की कंडीशन इसलिए नहीं लगा रहा, तो डेली के चार्ट में सिंपल कुछ नहीं लगाना है। तो ये लेटेस्ट क्लोज क्रॉस अबव सेम ही रहेगा, वीकली की बजाय यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये डेली वाला आ जाएगा। बट अगर मैं डेली का लगाऊंगा तो डेली का नहीं आएगा, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे डेली अगर करूंगा तो वो फिल्टर में नहीं उठाएगा, क्योंकि फिल्टर वो उठाएगा लेटेस्ट वाला, लेटेस्ट क्लोज उठाएगा। तो ये तो मैं थोड़ा ये प्राइस एक्शन को थोड़ा ये देखिए चार्ट को साफ कर रहा हूँ। गाइस वीडियो काफ़ी, क्योंकि आपको डिटेल में समझा रहा हूँ तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो चुकी है। तो आप देखिए डेली आप टीवी पर देखते होंगे, बार बार काफ़ी जगह देखते होंगे कि डेली के चार्ट पे ब्रेकआउट आ गया, ईएमए क्रॉस हो गया टू हंड्रेड ईएमए। तो ये आप देखोगे डेली के चार्ट पर बार बार ईएमए क्रॉस होता रहता है ऊपर नीचे, बट जब तक वीकली चार्ट पर सिग्नल नहीं मिले तब तक आप उसमें इंटर ना कीजिए, अदरवाइज उसके ऊपर नीचे ऊपर नीचे आपके बार बार स्टॉप लॉस हिट्टे होते रहेंगे। और इस चार्ट में आप देखिए कि इसमें वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा, वॉल्यूम के साथ ये मंडे को ब्रेकआउट हुआ है, तो इसमें एक्सपेक्ट है कि इसमें मोमेंटम बना रहेगा। तो इसमें आपको डेली के चार्ट पे फिल्टर लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ वीकली चार्ट पे लगा लिया।
सॉरी गाइस, हाँ तो ज़्यादा भी बोला नहीं जा रहा है, वीडियो मुझे यहीं पे करना पड़ेगा। तो सिंपल आई होप कि आप इसमें समझ चुके होंगे। तो देखिए स्कैनर में सिर्फ हज़ारों स्टॉक्स नहीं, नहीं बिल्कुल एक ही स्टॉक निकल कर आया है और एक ही स्टॉक में अगर देखें तो ये नौ परसेंट का मूव आया। तो इसमें अगर आपको थोड़ा डिप में मिले रीट, ये नौ सौ पैंतीस चालीस रीटेस्ट के लेवल पर, तो वहाँ पर भी एक परफेक्ट एंट्री रहेगी, क्योंकि वो आपका ब्रेकआउट प्लस रीटेस्ट हो जाएगा, तो अच्छा लेवल हो जाएगा एंट्री का। तो ये देखिए ये सिंपल स्कैनर है, इसको आप यूज़ कीजिए, इसका आप ऐसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर इसको बार बार देखिए, ट्राई कीजिए, बार बार वीडियो को देखिए। और गाइस अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही आपके साथ और भी ऐसे ही स्कैनर शेयर करता रहूँ अलग अलग, तो इस वीडियो का टारगेट रहेगा वन थाउजेंड लाइक। जैसे वन थाउजेंड लाइक आप कर दोगे तो मैं प्रॉमिस करता हूँ तो कि नेक्स्ट टाइम मैं बड़ी जल्दी आपके साथ वीडियो शेयर करूँगा। तो आई होप कि आज की वीडियो आपकी, आपके लिए काफ़ी हेल्प रहेगी और आप गाइस इस स्टॉक स्कैनर की मदद से आप मोर देन फोर्टी परसेंट प्रॉफिट कर सकते हो। बट कई बार अगर आपको दिखता है कि निफ्टी या ओवरऑल मार्केट ग्लोबल थोड़ा साइडवेज है तो आपको पंद्रह बीस परसेंट प्रॉफिट मिले तब भी आप एग्जिट कर सकते हो। और बट ये है कि अगर आपको प्राइस एक्शन की नॉलेज हो जाएगी तो आपको पता चलेगा कि मुझे कहाँ ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करना है, कहाँ यूज़ कौन से लेवल पे करना है, तो फिर आपकी कई बार आपको फिर वहाँ पे मोर देन फिफ्टी हंड्रेड परसेंट भी आपको रिटर्न मिल जाती है। तो गाइस आज की वीडियो मैं यहीं पे करता हूँ। तो वीडियो को देख पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में डिस्क्लेमर भी रहेगा कि मैं वीडियो आपके साथ लर्निंग और एजुकेशन के माध्यम से शेयर कर रहा हूँ, तो प्लीज़ वैसे ही आप वीडियो को देखिए, लर्निंग इंक्रीज कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।